आप भी अपने WhatsApp पे डिलीटेड मैसेज को देखना चाहते हैं क्या आप जानना चाहते हैं कि WhatsApp में डिलीट हुए मैसेज को हम कैसे पर सकते हैं तो फिर ये वीडियो देखते रहिए हलो, नमस्ते, मेरा नाम है सन्नोज तो चलिए यही देखने के लिए चलते WhatsApp अकाउंट पे हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने दो WhatsApp अकाउंट यहाँ पे स्क्रीन पे लगाया है एक मेरा WhatsApp अकाउंट जो है वो राइट में है और लेफ्ट में जो है वो एक दूसरा WhatsApp अकाउंट है और यहां पर हम आपको दिखाने के लिए आपको यहां पर पहले चलिए पहले देख लेते हैं कि किस तरह से message पहले जो है वो delete दिखाता है और फिर यहां पे कोई दूसरा message यहां से हम भेजते हैं, यह hello लिख दिया, और इसे भेजते हैं, और यह देखिए, इधर हमारा जो message है, वो आ गया left बाले में, और अब इसे जो है, हम पहले delete कर लेते हैं, कोई भी अगर इसे अब delete कर देगा, तो आपके phone में भी यह delete हो जात इसे साथ में जहां पे आप message भेज रहे हैं, उसके phone में भी delete हो जाएगा, देख सकते हैं, दोनों phone में जो है delete हो गया है, यहां पे देखिए, इस message was deleted, दोनों phone में जो message है, वो delete हो गया है, तो इसे हम कैसे देख सकते हैं, इसे देखने के लिए हमें एक application install करना होगा, इस्टोर में उपर search में हम टाइप करेंगे notice save यह उपर आ गया क्लिक करते हैं इस पर और यहां से आप इसे install कर सकते हैं यहां पर आपको install का बटन दिखेगा हमने install किया हुआ है तो हम जो है इसे simply open करेंगे install करने के बाद आपको यह open करना है open करते हैं और यह इस तरह से screen दिखेगा यहाँ पे तीर पे click करते हैं next करते हैं और यहाँ पे जो भी permission आपसे पूछा जाएगा उसे आपको allow करते रहना है allow करते हैं और अब यहाँ पे यह जो है कुछ permission पूछ रहा है next करते हैं और यहाँ पे आपको notice save का option दिखेगा इसे आपको tick कर देना है notification access के लिए tick करके हम इसे यहाँ पे नीचे allow कर देते हैं allow पे click करते हैं ताकि यह हमारे notification को access करें back करते हैं और अब यहाँ पे हमारा जो कुछ और permission पूछ रहा है photo media और contact का allow करते हैं और यह application loading हो रहा है यह हमारे सारे application loading यहाँ पे हो गया है अब यहाँ पे बोलाए notification जो है वो जो on है वो block रहेगा next पे click करते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं जितने भी यहाँ पे आप देख सकते हैं on जो है उसके notification जो है save नहीं होगा तो यहाँ पे अगर आपको किसी और का किसी और application का भी notification शेप करना है तो उसे आप बंद कर देंगे फिलहाल हम नीचे जाते हैं नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे by default Gmail, message और phone, WhatsApp, YouTube यह सब का बंद है तो यह सब जो है application का notification save होगा अगर आपको इन सब में से जो है Gmail, message यह सब का notification नहीं save करना है तो आप इसे on कर देंगे यह जब on रहेगा तो यह notification save नहीं करेगा, block हो जाएगा यहाँ पे हम सिर्फ जो है WhatsApp का off रहने देते हैं और सब जो है on कर देते हैं क्योंकि मुझे सिर्फ WhatsApp का message परना है यहाँ पे WhatsApp का आपको ध्यान रखना है कि यह off रहना चाहिए और इसे back करते हैं आप और अब यहाँ पर यह बोल लाहा है यहाँ से on कर देंगे अब यह on हो गया back करते हैं और अब यहाँ पर हमारा जो settings है वो complete हो गया है successfully अब हमें setting नहीं करना है अब सिर्फ message जो आएगा delete जो हो जाएगा वो यहाँ पर हमें save होते रहेगा चलिए आपको दिखाते हैं किस तऱ से message यहाँ पर आता है अब यहाँ से हम बाहर आते हैं और दुबारा से whatsapp पर जाते हैं और यहां पे अब जो है अब देख सकते हैं यहां पे अब हम कुछ message भेजते हैं अपनी दूसरे account से जो दूसरा account है उससे हम यहां पे कुछ message भेजते हैं यहां पे हम high भेजते हैं और यह इधर आप देख सकते हैं आ गया है अब क्या करेंगे हम कि इसे हम back करके इसे काट दे यहां पे हमேle डिख़ते हैं इसे हम कार दिया हमने हमने क्लोज कर दिया और क्लोज करने के बाद अब यहाँ पे जो हमने दो message भेजा है उसे हम select करते हैं पहले और अब इसे हम delete कर देते हैं delete for everyone ताकि दोनों phone में delete हो जाए और delete करते ही आप देख सकते हैं delete हो गया है और अब यहाँ पे हम इस WhatsApp में open करेंगे हमारा जो WhatsApp है उसे हम open अगर करते हैं तो वो जो message है वो deleted दिखाएगा चलिए open करके आप दिखाते हैं और यह WhatsApp यहाँ पे आप देख सकते हैं दो message हमने भेजा था वो अब delete हो गया है यहाँ तो इसे हम देखने के लिए अब हम अपने application में चलेंगे जहाँ पे हमने notice save के application पे हम जाएंगे वहाँ पे यह हमारा message जो है वो save होगा चलिए notice save के application पे जाते हैं और यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं नीचे जो हमारा message है वो यहाँ पे आया हुआ है इसमें हम क्लिक करते हैं और यह आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने जो दो मैसेज भीज़े थे वो यहाँ पे सो हो गया है यहाँ पे दिख रहा है हमें तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि डिलीट वे मैसेज को भी हम बरही आसानी से देख सकते हैं यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि application install करने से पहले आपने जो message delete कर दिया हुआ है जो message delete हुआ है वो आप नहीं देख सकते हैं application install करने के बाद जितने भी message delete होंगे वो यहाँ पर save रखना है